नवस्कार गुजरात के लोखप्रियम मुख्र मंत्री स्रीमान भुपेंदर भाई राज सरकार के मंत्री आयापैस्विये के चेर्मेन के राजरामन जी दुनिया के सम्मानित फाइनांशियल इंस्टिटूशन और विभिन समस्थाओं के लीडर्स देवी और सज्जनों आप सभी का इन्फिनिटी फोरुम के दूसरे एडिक्षन में अभिनंदन है मुझे याद है जब दिसंबर 2021 में हम पहले इन्फिनिटी फोरुम के दौरान मिले थे तो पैंडेमिक की जगह से उसकी वज़े से दुनिया में कितनी अंसर्टेनिटी थी हर कोई ग्लोबल एकोनमिक ग्रोध को लेकर आशंका में था और ये चिंता आज भी खत्म नहीं हुई है जियो पोलिटिकल टैंशन हाई इंफ्लेशन और डेट लेवल्स की मुश्किले आप सभी बहुत अच्छी तरह जानते हैं ऐसे समय में भारत रेजिलियंस और प्रोग्रेस का एक शांदार उदाहन बनकर उभरा है ऐसे महत्मपन कालखंड में गिप सीटी में 21 सदी की आर्थिक नित्यों पर मंथन होना गुजरात का गौरो बढ़ाने वाला है वैसे मैं आज गुजरात के लोगों को एक और बात के लिए भी बढ़ाई दूँगा हाली में गुजरात के पारंपारिक दांस गर्बा को युनेस्कों ने इंटेजिबल कल्ट्रल हैरिटेज में शामिल किया है यह अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्दी है गुजरात की सफलता देश की सफलता है फ्रेंट्स आज भारत की ग्रोथ स्टोरी ने दुनिया को दिखाया है कि जब पॉलिशी को सरवच्च प्रात्वित्ता दी जाए जब गुड गवर्णनस के लिए पूरी ताकट लगाई जाए जब देश और देश वाच्यों का हीत ही आर्थीक नितियों का आधार हो तो क्या नतीजे मिलते हैं कि भारतिय ववस्ताने इस फिस्कल येर के पहले छे महिनों में ही सेवन पॉइंट सेवन परसेंट की दर्से प्रगति की है इसी साल सितंबर में आयमेप ने कहा था कि 2023 में 16 परसेंट ग्लोबल ग्रोथ भारत की विज़े से होगी इससे पहले जुलाई 2023 में वर्ल बैंक ने कहा था कि ग्लोबल चैलेंजिज के बीच भारत और उसकी अर्थव्यवस्था से बहुत जादा उम्मीदे हैं इसी साल मार्च में आस्ट्रेलिया के पीम ने कहा था कि भारत ग्लोबल साउथ को लीडर्शिप देने के लिए मजबुत सिती में है कुछ मेहने पहले वर्ल एकनोमिक फर्म ने भी कहा है कि भारत में रेट टेपिजम कम हुआ है निवेश का बहतर माहूल बना है आज पूरी दुनिया भारत से उम्मीदे लगाए हुए है और ये ऐसे ही नहीं हुआ है ये भारत की मजबुत होती अर्थववस्ता और पिछले दस वर्सों में किये गए ट्रांस्फॉर्मेटिव रिफॉर्म्स का रिफ्लेक्शन है इन रिफॉर्म्स ने देश के एकनोमिक फाउंडेशन को ससक्त किया है महामारी के दौरान जब जादा तर देश सिर्फ फिस्कल और मॉनेटरी रिलिफ पर फोकस कर रहे थे हमने लॉंग टर्म ग्रोथ और एकनोमिक केपिसिटी के विस्तार पर फोकस किया साथियों हमारे सुधारों का एक महत्वप्रों लक्ष यह है कि ग्लोबल एकनोमिक के साथ इंटीग्रेशन बढ़ाया जाए हमने कई सेक्टरस में कि एफडियाई पॉलिशी को लचिला बनाया हमने कंप्लाइंसिज बर्डन को कम किया हमने थ्री एप्टीएस पर साइन किये और आज भी हम कई एहम कदम उठा रहे हैं एक गिप्ट आएफएसी एंडियन फाइनेंसिल मार्केट को ग्लोबल फाइनसियल मार्केट से इंटेग्रेट करने के लिए हमारे लार्जर रिफार्म का हिस्सा है गिप्ट सिटी की परिकल्प्रा एक ऐसे डाइनेमिक एकोसिस्टिम के रुप में की गई है जो इंटरनेशनल फाइनांस के लैंड्सकेट को रिडिफाइन करेगा यह इनोवेशन एफिसंसी और ग्लोबल कॉलोबरेशन के नए बेंचमार्क स्थापित करेगा 2020 में इंटरनेशनल फाइनांशल सर्विसीज सेंटर्स अथोरिटी की एक इनिफाइड रेगुलेटर के तौर पर थापना इस यात्रा का महत्वपून लेंड्मार्क है आर्थिक उथल पूथल के इस मुश्किल कालखन में भी आयापेस ये ने 27 रेगुलेशन्स और 10 से अधिक फ्रेमवर्स बराएं हैं इससे इन्वेस्टमेंट के भी नए रास्ते खुले हैं आपको ये जानकर खुशी होगी कि इन्फिनिटी फॉरम के पहले एडिशन में आपने जो सुझाव दिये थे उनके आधार पर कई इनिशिटिव शुरू हुए हैं जैसे एप्रिल 2022 में आयापेस ये ने फंड मेनेजमेंट एक्टिविटीज को गवन करने के लिए एक कॉंप्रिहेंसिव फ्रेमवर्क नोटिफाई किया आज आएपेस ये के साथ 80 फंड मेनेजमेंट समस्ताएं रजिस्टर है जिनों ने 24 बिलियन डॉलर से अधिक के फंड सेट अप किये हैं यह दो लीडिंग इंटरेश्टन उनिवर्सिटी ने ट्वेंटी ट्वेंटी फोर से गिप्ट आएपेस सी में अपने कोर्सी शुरू करने के लिए एप्रूबल लिये हैं एरक्राफ लीजिंग का फ्रेमवर्क आएपेस सीय ने मई 22 में जारी किया था आज आएपेस सीय के साथ 26 इकाईयों ने आपरेशन शुरू कर दिये हैं साथियों पहले एडिशन की जोड़दार सफलता आपके सुझावों पर इतना काम होने के बाद अब सवाल है कि आगे क्या क्या गिप आएपेस सी का दायरा इतना ही रहेगा तो मेरा जबाब होगा नहीं सरकार गिप आएपेस सीय को ट्रेडिशनल फाइनांस और वेंचर से आगे ले जाना चाहती है हम गिप सीटी को न्यू एज ग्लोबल फाइनांसियल एंड टेक्नलोजी सर्विसीज का ग्लोबल नर्व सेंटर मनाना चाहते हैं मुझे विश्वास हैं गिप सीटी के प्रोडक्स और सर्विसीज विश्व के सामने खड़ी चुनोतियों का समाधान करने में मदद करेंगे के अर इसमें आप सभी स्टेक होल्डर की बहुत बड़ी भूमिका है साथ्यों आज विश्व के सामने खड़ी सबसे बड़ी चुनोतियों में से एक हैं क्लाइमेट चेंज विश्व की सबसे बड़ी अर्थ ववस्ताओं में से एक होने के काराण भारत भी इन चिन्ताओं को कम नहीं आगता है उसको लेकर के हम सचेद भी हैं कुछ दिन पहले ही कोप समिट में भी भारत ने नए कमिटमेंट विश्व के सामने रखे हैं भारत और दुनिया के ग्लोबल टार्गेट्स को एच्चिव करने के लिए हमें कॉस्ट इफेक्टिव फाइनांस की परियाप्त उपलब्तता सुनिश्चित करनी होगी ग्लोबल ग्रोथ और स्टेबिलिटी सुनिश्चित करने के लिए सभी सस्टेनेबल फाइनांस की जरुवत को समझ सकें इससे greener, resilient और inclusive societies and economies की दिशा में transition को बढ़ावा मिलेगा कुछ estimates के अनुसार भारत को भी 2070 तक net zero target हासिल करने के लिए कम से कम 10 trillion dollar की जरुरत होगी इस investment की एक निश्चित रहसी को global sources के द्वारा भी finance करना होगा इसलिए हम IFC को sustainable finance का भी एक global hub बनाना चाहते हैं भारत को एक low carbon economy बनाने के लिए जरूरी green capital flow के लिए कि गिप्ट आया पैसी एक efficient channel है कि ग्रीन बॉंड्स कि सस्टेनेबल बॉंड्स सस्टेनेबिलिटी लिंग बॉंड्स जैसे financial products का विकास होने से पूरी दुनिया की रा और आसान होगी आप जानते हैं कि भारत ने COP28 में एक pro planet initiative के तौर पर global green credit initiative का एलान किया है मैं चाहूंगा कि यहां मौजूद सभी अनुभवी लोग green credit के लिए एक market mechanism डेवलप करने पर अपने idea जरूर दें साथियों भारत आज विश्वके fastest growing fintech मार्केट में से एक है कि फिंटेक में भारत की ताकत कि गिफ्ट आयपसी के बीजन से जुड़ी है जिसके कारण यह स्थान फिंटेक का एक उभरता हुआ केंद्र बन रहा है 2022 में आयपसी ने फिंटेक के लिए एक progressive regulatory framework जारी किया था इनोवेशन और entrepreneurship को बढ़ावा देने के लिए आयपसीय में एक फिंटेक इनिशेटिव स्कीम भी है जो इंडियन और फोरेंट फिंटेक को ग्रांट देता है गिप सीटी में दुनिया के लिए ग्लोबल फिंटेक वर्ल का गेटवे और फिंटेक लेबरेटी बनने की ख्रमता है मेरा आप सभी से आग रहें कि इसका जादा से जादा लाग उठाएं साथियों अपनी स्थापना के कुछ वर्षों के अंदर गिप्ट आएफेस सी जिस तरह ग्लोबल केपिटल फ्लो का प्रॉमिनन गेटवे मन गया है वो अपने आप में अध्यान का विशह हैं गिप्ट सीटी ने एक यूनीक ट्राइं सीटी कंसेप्ट को डेवलप किया है अहित्यासिक शहर अंदाबाद और राजदानी गांदिनगर के बीच थीत गिप्ट सीटी की कनेक्टिविटी एक्सेप्टनल है गिप्ट आएपसी का कटिंग एज डिजिटल इंफ्रासेक्टर एक ऐसा प्लेटफर्म देता है जिससे बिजनेस की स्पीड और एफिजन्सी बढ़ जाती है इसकी ग्लोबल कनेक्टिविटी के बारे में आप बलीभाती जानते हैं गिप्ट आएफसी एक ऐसा मनेजमेंट बनकर उभरा है जिससे फाइनांचियल और टेक्नोलोजी वर्ड के सबसे बिगेस्ट माइन इसकी और एट्रेक्ट होते हैं आज आएफसी में फाइटी ऑपरेशनल एंटिटीज हैं थ्री एक्षेंजिज जिसमें इंटरनेशनल बुलियन एक्षेंज भी सामिल हैं ट्वेंटी फाइव बैंक्स जिसमें नाइन फॉरेंट बैंक्स सामिल हैं ट्वेंटी नाइन इंसॉरंस एंटिटीज तू फॉरेंट उनिवर्सिटीज फिप्टी प्लस प्रोफेशनल सर्विसीज प्रोवाइडर्स जिन में कंसल्टिंग फॉर्म्स हैं लॉव फॉर्म्स हैं सीए फॉर्म सामिल हैं मुझे विस्वाथ हैं अगले कुछ वर्षों में गिप्ट सिटी दुनिया के सर्वस रेष्ट इंटरनेश्टरल फैनेंशल सेंटर में से एक होगा साथियों भारत एक ऐसा देश हैं जहां गहरे लोगतांत्रिक मुल्य है और ट्रेड एंड कॉमर्स के एत्यासिक परंपरा है भारत में हर इन्वेस्टर या कंपनी के लिए मोस्ट डाइवर्स रेंज अप अपर्चनिटीज मौजूद है गिप्ट को लेकर हमारा वीजन भारत की ग्रोथ स्टोरी से जुड़ा है मैं आपके सामने कुछ एक्जामपल्स रखता हूं आज चार लाख एर पैसेंजर्स हर रोज यात्रा कर रहे हैं 2014 में हमारे हाँ पैसेंजर एरकाप की संख्या 400 थी जो आज बढ़कर 700 से ज़्यादा हो गई है पिछले नव वर्षों में भारत में एरपोर्ट की संख्या दोगुनी हो चुकी है आने वाले वर्षों में हमारी एलाइस करीब 1000 एरकाप खरिदे जा रही हैं इन परिस्थितियों में गिप सिटी द्वारा एरकाप ब्लेजर्स को कई तरह की सुविदाय देना बहुत ही रिमारकबर है भारत के वाटर रूट से माल की आवाजाई तो बढ़ी रही है जहाजों की संख्या भी बढ़ने जा रही है आएप सीये ने का शीप लीजिंग फ्रिमवर्क इस ट्रेंड का पूरा फाइदा उठाने का आउसर दे रहा है इसी तरह भारत का स्ट्रोंग आईटी टैलेंट डाटा प्रोटेक्शन लोग्स और गिप का डाटा एंबेसी इनिसिटिव्स सभी देशों और बिद्नेसिस को डिजिटल कनेक्टिविटी की शिक्योर फैसिलिटी देता है भारत के युआ टैलेंट की बदालत हम सभी बड़ी कंपनियों के ग्लोबल केपबिलिटी के सेंटर का बेस बन गए हैं साथियों अगले कुछ वर्षों में भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थववस्ता और 2047 तक भारत विख्षित देश बन जाएगा न्यू फोर्म सब कैपिटल डिजिटल टेकनोलोजीज और एज फाइनशल सर्वीजीज इस यात्रा में महत्वपुन भूमी का निभाएंगे अपने एफिशेंट रेगुलेशन्स, प्लॉग और प्ले इंफ्रास्रक्टर, लार्ज इंडियन हिंटरलेंड एकनोमी तक पहुँच, बेनिफिशल कॉंस्ट अप अपरेशन्स और टैलेंट एडवन्टाइज की वज़ए से गिप सिटी ऐसे अवसर तैयार कर रहा है जिसकी कोई बराबरी नहीं कर सकता आएए गिप्ट आएफसी के साथ मिलकर ग्लोबल ड्रीम्स को पूरा करने के लिए दिशा में हम मिलकर के आगे बढ़े बहुत जल्धी वाइब्रेंट गुजराट ग्लोबल इन्वेस्टर समीट भी होने जा रहा है मैं उसके लिए भी सभी इन्वेस्टर्स को निमंत्रित करता हूँ और आपके इन प्रयासों को अनेक अनेक शुपकामनाई देता हूँ आईए हम मिलकर दुनिया के गंभीर मुद्वों का समाधान खोजने की दिशा में इनोवेटिव आइडियास को एक्स्ट्रोर करें और उसे आगे बढ़ाएं बहुत बहुत धन्यवाद झाल